नमस्कार, आप देख रहे हैं capital TV Uttar Pradesh और मैं हूं युधिष्ठिर उपाध्याय। हमारे देश में ऐसे गद्दारों की जमात है जो खाते तो भारत का हैं और सुख सुविधाएं भी भारत की ही लेते हैं, लेकिन इनका दिल और दिमाग हमेशा दुश्मन मुल्क पाकिस्तान के लिए धड़कता है और आए दिन ये पाकिस्तान प्रेम को दिखाने के लिए सामने आते रहते हैं। हालांकि यूपी में ऐसे गद्दारों का इलाज भी किया जा रहा है, खासकर योगी राज में तो इनको तगड़ा सबक सिखाया गया। इसके बावजूद भी कुछ गद्दार अब भी बाज नहीं आ रहे हैं। यूपी में चुनाव चल रहे हैं, इसी बीच Agra से एक ऐसी तस्वीर सामने आई है जो हर भारतवासी का खून खौला देगी। दरअसल उत्तर प्रदेश के Agra में Taj Mahal परिसर में Pakistan Zindabad सहित अन्य भारत विरोधी नारे लगाने का मामला सामने आया है, जिसके बाद इनका ऐसा इलाज हुआ कि आगे से इस तरह की हरकत करने से पहले ये हजार बार जरूर सोचेंगे। कहा जा रहा है कि नारेबाजी करने वालों में कुछ अराजक तत्व भी शामिल थे, जिन्हें पकड़कर लोगों ने उनकी धुनाई कर दी। असल में मंगलवार को शाहजहां के उर्स यानी कि दरगाह पर होने वाली सूफी संतों की मृत्यु की बरसी का मौका था और इस अवसर पर लोगों को Taj Mahal में मुफ्त एंट्री की सुविधा दी गई थी। उर्स के अंतिम दिन तीसरे पहर में ये घटना हुई। सुरक्षा कर्मियों ने भी भारत विरोधी नारा लगाने वालों को तुरंत पकड़ा और उनकी जमकर पिटाई की। Taj Mahal में इस दिन कई पर्यटक पहुंचे और उधर जाने वाले रास्ते लोगों से भरे पड़े थे। भीड़ के कारण स्मारक के परिसर में पैर रखने की भी जगह नहीं बची थी। इतनी भीड़ में सुरक्षा कर्मियों के लिए हैकिंग भी संभव नहीं थी। सुरक्षा कर्मियों ने इस काम में मदद के लिए वॉलंटियर्स भी लगाए थे, लेकिन भीड़ के सामने सब लाचार नजर आए। इसी बीच दो युवक देश विरोधी नारेबाजी करने लगे। सेंट्रल टैंक के पास एक युवक ने भारत मुर्दाबाद का नारा लगा दिया। वो फिरोजपुर का रहने वाला है। CISF के जवान मौके पर ही मौजूद थे और उन्होंने उसे पकड़कर उसकी पिटाई की। कुछ ही दूरी पर एक अन्य युवक ने Pakistan Zindabad का नारा लगा दिया। जवानों ने उसे भी जमकर धुना। CISF वाले इनकी पिटाई इसलिए भी कर रहे थे क्योंकि वहां मौजूद लोग ही उसकी जमकर पिटाई करते और कुछ भी हो सकता था। दोनों को हिरासत में ले लिया गया है। बताया जा रहा है कि एक व्यक्ति फरार भी है। इस दौरान भीड़ इतनी बेकाबू हो गई कि पुलिस को लाठियां भी भांजनी पड़ी। Taj Mahal के बाहर और अंदर इतनी भीड़ थी कि बच्चे खो जा रहे थे। कई बच्चों को रोते हुए देखा गया। सुरक्षाकर्मी सीटी बजा बजाकर लोगों को समझा रहे थे। तो इन आरोपियों के खिलाफ शांति भंग करने की धाराओं में कार्रवाई की जा रही है। ताजगंज पुलिस ने उन्हें साथ ले गई है। आरोपियों में से एक सोहेल है जो गालिबपुरा के नई मंडी का रहने वाला है। इसी तरह 2019 में चादर पोशी के दौरान आए एक युवक ने उर्स के दौरान ही पाकिस्तान समर्थित नारेबाजी की थी। अब सवाल यह है कि आखिर ऐसे गद्दारों की मजम्मत करने के लिए इनकी कौम के लोग सामने क्यों नहीं आते? और कब तक देश के अंदर ऐसे गद्दारों की जमात पनपती रहेगी? और अगर इन्हें पाकिस्तान इतना प्यारा है, इतना प्यार करते हैं उससे, तो ये पाकिस्तान क्यों नहीं चले जाते? देखते रहिए capital TV Uttar Pradesh. नमस्कार।